Hi dear students, welcome back to Nazim classes. और आज हम आपको बताने वाले हैं इंग्लिश का जो आपका 30 परसेंट सिलेबस कम हुआ है, यानी जो 70 परसेंट आपका सिलेबस रह गया है, उसकी जानकारी हम आपको बहुत ही अच्छे तरीके से देने वाले हैं। तो वीडियो को बहुत ही गौर से देखें और कंप्लीट देखें, ठीक है, क्योंकि आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इग्नोर ना करें। तो जैसा कि आपको मालूम है कि कोविड नाइन्टीन के कारण आपका जो कम हुआ है सिलेबस, वो जो तीस परसेंट कम हुआ है, पहले आप उसको देख लीजिए। सबसे पहले प्रोज है आपका, जैसे कि तो उसमें चैप्टर नंबर फाइव है टॉर्च बेयर, ठीक है, उसको यहाँ से ख़त्म कर दिया गया है और वो लिखा है डब्ल्यू एम रायबर ने, ठीक। और चैप्टर नंबर सिक्स है आवर इंडियन म्यूज़िक, ठीक है, इसको भी ख़त्म कर दिया गया है और ये लिखा है आर श्रीनिवासन ने, ठीक। अब सेकंड आते हैं पोइट्री पर, थोड़ा सा जूम कर लेते हैं, ठीक। पोइट्री पर आते हैं the nation national builders, R W Emerson ने इसको, इसके पोइटर पोइट हैं, इसको जो है पोएम को यहाँ से ख़त्म कर दिया गया है, बिल्कुल पूरी पोएम काट दी गई है आपकी यहाँ से। अब आते हैं हमारी सप्लीमेंट्री रीडर पर, माई ग्रेट ओलंपिक प्राइज जो द्वारा लिखित है जेसी ओवेंस के, पूरा ही कट कर दिया गया है, तो इसको आप तैयार आपको नहीं करना है, हो सके तो आप कॉपी में नोट कर लें तो आपके लिए ज़्यादा बेहतर रहेगा। फ़िलहाल आपको इन क्वेश्चन को, इन चैप्टर को बिल्कुल भी छू के नहीं देखना है, बिल्कुल भी टच नहीं करना है इनको, मतलब आपको तैयार करना ही नहीं है। तो उसके लिए आपको बहुत ही सावधानी बरतनी पड़ेगी, क्योंकि आपका टाइम ही वेस्ट होने वाला है। वैसे तो कोई दिक्कत है नहीं, अगर आप पढ़ भी लेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है। एक इसमें जो है प्रश्न पत्र सत्तर अंकों का तथा तीन घंटे होगा। आंतरिक मूल्यांकन के लिए आपको तीस नंबर मिलेंगे विद्यालय स्तर पर, यानी जो आपका प्रैक्टिकल होता है, ठीक है। अब देखते हैं जो आपका सत्तर परसेंट आएगा आपके क्वेश्चन पेपर में, वो चैप्टर कौन कौन से हैं। तो प्रोज में रह गए हैं केवल चार चैप्टर। द एन्चेंटेड पूल जो द्वारा लिखित है सी राजगोपालचारी द्वारा। अगर आपको इसको याद करना है इनके चैप्टर और राइटर के नेम, तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे देंगे, वहां से आप जाकर याद कर लेना, या आप प्लेलिस्ट में जाकर भी चेक कर सकते हैं, ठीक। A letter to God G L Fuentes, a letter to God G L Fuentes ये आपका रह गया है। द गंगा आपका रह गया है जो कि पंडित जवाहरलाल नेहरू द्वारा लिखित है। और चौथा नंबर पर है सुकरात जो लिखा है रोद्धा पावर ने। सोलह नंबर आपके यहाँ से मिलेंगे प्रोज से। और उम्मीद करूँगा इतनी आसान तरीके के साथ आपको पढ़ाने की कोशिश करूँगा कि आपको ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ेगी और आपकी तैयारी भी बेहतर हो जाएगी। सोलह मार्क्स सिर्फ आपको हमारा साथ देना होगा। पोइट्री पर आते हैं, the fountain James Russell Lowell, the Psalm of life W H Longfellow, और नंबर थ्री है the village song by Sarojini Naidu.
तीन पोएम ही आपकी केवल रह गई हैं और बहुत ही आसान तरीके से सात सात नंबर आप यहाँ से प्राप्त कर लेंगे। सोलह प्लस सात और प्लस बारह, बहुत ही आसान तरीके से। नॉर्मल लैंग्वेज में जो आपके याद हो जाए उस तरीके से हम आपके इन, इनके आंसर आप देने वाले हैं। The invention who kept his promise, और सेकंड है the judgement six seat of Vikramaditya. ठीक है, बारह नंबर आपके यहाँ से पक्के हो जाएंगे। अब आते हैं grammar, translate and composition, composition. ठीक है, ग्रामर में आपका पार्ट ऑफ सेंटेंस आपको तैयार करने पड़ेंगे, the sentence type, the verbs आपको तैयार कर, तैयार करनी पड़ेगी, primary auxiliary be have do आपको तैयार करने पड़ेगा, मॉडल, मतलब ग्रामर में तो आपका कुछ कटा है ही नहीं, आप ये सोच लीजिए। केवल और केवल पोइट्री, प्रोस और जो है सप्लीमेंट्री से चैप्टर कटे हैं आपके। उसके बाद है negative sentence, interrogative sentence, form of form and use, the passive voice, the part of speech and and direct speech और direct speech, word formation, punctuation and spelling. अगला क्वेश्चन है translate from Hindi to English. ठीक है, उसके बाद है हमारा लॉन्ग कंपोजिशन है, लॉन्ग कंपोजिशन और कंट्रोल्ड कंपोजिशन। ए लेटर, एक आपको लेटर या एप्लीकेशन आपको तैयार करनी पड़ेगी जैसे कि हर साल करते हैं, और उसके बाद आपका अनसीन पैसेज भी आएगा छः नंबर में। एप्लीकेशन या लेटर आपको चार नंबर में तैयार करनी होगी और अनसीन पैसेज आपका छः नंबर में आएगा। उसके बाद आते हैं वर्ड्स ऑफ्टन कंफ्यूज्ड, मतलब जो वर्ड आते हैं कि एक एक दो दो नंबर में आपके यहाँ से वो पूछे जाएंगे। एंटोनिम्स आपके और सिनोनिम्स आपके, careers of bird and animals, उसके बाद है ग्लोसरी। यही आपका सिलेबस है, इससे ज़्यादा कुछ है नहीं। इसमें ही आपके जो है सौ नंबर पक्के हो जाएंगे, पूरे हो जाएंगे। ठीक है, तो उम्मीद करूंगा वीडियो अगर आपको पसंद आ जाएगी तो लाइक ज़रूर करेंगे। अभी भी आपके दिमाग में कोई क्वेश्चन है तो आप हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएं, हम उसका उत्तर देने की जल्द से जल्द कोशिश करेंगे। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।